Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हमारे चैप्टर चल रहे हैं, जिसमें हमारा टेंथ चैप्टर जो काफ़ी बड़ा है, जिसमें कि हम पर्यटन स्थल के बारे में क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं। तो लास्ट वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उनको देखिएगा। इस चैप्टर में से आपके एग्जाम में पूरी पूरी संभावना है कि यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आएगा ही। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 111 से। चित्तौड़गढ़ का किला किस नदी के तट पर स्थित है? तो यह गंभीरी और बेड़च नदी के तट पर स्थित है। जिन बच्चों ने पीडीएफ ली हुई है उनको ये क्वेश्चन आंसर जो है मिल जाएँगे, उनको चिंता करने की जरूरत नहीं है कि हम लोगों के लिए रिवीजन के समय ये क्वेश्चन जो है वो हमको नहीं मिलेंगे। आप लोगों ने एक बार ले लिया है पीडीएफ, इसका मतलब आपको ये चीजें जो है वो पूरी प्रोवाइड कराई जाएँगी। चित्तौड़गढ़ का किला कौन से राजपूतों से संबंधित है? तो यह सिसोदिया राजपूत से संबंधित है। चित्तौड़गढ़ का किला सिसोदिया राजपूतों से संबंधित है। विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। तो देखिए अब तक एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आप लोगों को नहीं आता है। आप लोगों की डिमांड पर ही मैंने टेंथ क्लास का राजस्थान का इतिहास और संस्कृति जो है वो स्टार्ट किया था, क्योंकि आप लोग जो है सिक्स से टेंथ तक की rpsc की पूरी बुक जो है वो कर चुके हो, क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो लर्न भी कर चुके हो, ठीक है। तो वही मैटर जो है वो यहाँ पर भी आपको मिल रहा है। तो इसीलिए बिल्कुल भी ऐसे नहीं करना है कि हमने पहले तो कर लिया था अब हम नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर एक दो क्वेश्चन जो है वो आपको अलग मिल सकते हैं। विजय स्तंभ का निर्माण कब करवाया था? तो इसका निर्माण जो है वह 1440 ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट देखिए, विजय स्तंभ का निर्माण कार्य कितने समय तक चला? तो यह आठ सालों तक चला। विजय स्तंभ का निर्माण कार्य जो है वह कितने समय तक चला? तो आठ वर्षों तक चला। महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण किस उपलक्ष्य में करवाया था? तो देखिए महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण जो है गुजरात विजय के उपलक्ष्य में ही करवाया था। मालवा के मुस्लिम शासक को हराने की खुशी में, मालवा के शासक जो थे महमूद खिलजी, उनको हराया था, इस वजह से उन्होंने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। विजय स्तंभ का निर्माण किससे किया गया है? तो किससे बना है यह? यह लाल बलुआ पत्थर और सफेद संगमरमर से बना है। विजय स्तंभ का निर्माण जो है वह किससे है?
तो यह लाल बलुआ पत्थर और सफ़ेद संगमरमर से बना है। देखिए, आपके एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो बहुत ही इजी होते हैं। ऑप्शन ही आप लोगों को इस तरीके से दे दिए जाते हैं कि कंफ्यूजन होता है। हर क्वेश्चन जो है वो आप लोगों ने लर्न किया होगा। देख, आप देखिएगा एग्ज़ाम में जब आप क्वेश्चन paper सॉल्व करेंगे तो आपको ये लगेगा कि ये भी मैंने पढ़ा था, ये भी मैंने पढ़ा था, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन के ऑप्शन जो इस तरीके से होते हैं कि वहाँ पर हम लोग टेंशन में आ जाते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन के बाद उसी आंसर को आपको याद रखना है, इसीलिए क्वेश्चन आंसर सीरीज में आपको ऑप्शन जो है वो नहीं दिए गए हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। विजय स्तंभ का निर्माण कितने मंजिल तक है? तो विजय स्तंभ का निर्माण जो है वह नौ मंजिल तक है, ठीक है। आठ वर्षों में बना और इसका निर्माण जो है वह नौ मंजिल तक है। कीर्ति स्तंभ किससे संबंधित है? तो कीर्ति स्तंभ जो है वो जैन तीर्थकर से संबंधित है और यह आदिनाथ से संबंधित है। कीर्ति स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? कीर्ति स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? तो यह देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, जैन व्यापारी जीजी बघेरवाल और उसके पुत्र पुण्य सिंह द्वारा तेरहवीं शताब्दी में कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया गया था। हिंदू स्थापत्य शैली में निर्मित कीर्ति स्तंभ की ऊंचाई कितनी है? हिंदू स्थापत्य शैली में कीर्ति स्तंभ की ऊंचाई जो है वह कितनी है? तो यह छह मंजिला है, चौबीस दशमलव पांच मीटर ऊंचा है। कितना है मंजिला है यह? छह मंजिला है, ठीक है, और चौबीस दशमलव पांच मीटर ऊंचा है। भैंसरोडगढ़ किला किन नदियों द्वारा घिरा हुआ है? भैंसरोडगढ़ का किला किन नदियों द्वारा घिरा हुआ है? यह चंबल और ब्रह्मणी नदियों द्वारा घिरा हुआ है। भैंसरोडगढ़ का किला जो है वो चंबल और ब्रह्मणी नदी जो है उसके द्वारा घिरा हुआ है। ब्रिटिश इतिहासकार कर्नल जेम्स टॉड ने यह किसके लिए कहा कि अगर राजस्थान में जागीर की पेशकश की जाए तो वो वह इसी को चुनेंगे। किसको चुनेंगे? भैंसरोडगढ़ के किले को, ठीक है। तो कर्नल जेम्स टॉड ने भैंसरोडगढ़ के किले की तारीफ में ही ये चीज कही कि अगर राजस्थान में जागीर की पेशकश की जाए तो वो इसे चुनेंगे, भैंसरोडगढ़ के किले को। चांद बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? चांद बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? तो नाम से ही है, राजा चंद्र द्वारा चांद बावड़ी का निर्माण करवाया गया था। चांद बावड़ी कहाँ पर स्थित है? चांद बावड़ी जो है वह दौसा में स्थित है। जयपुर आगरा सड़क पर आभानेरी दौसा में चांद बावड़ी स्थित है।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 126 आभानेरी का असली असली नाम क्या है? आभानेरी का असली नाम क्या है? तो इसका असली नाम आभा नगरी है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 127 आभानेरी महोत्सव पर्यटन विभाग द्वारा कब आयोजित किया जाता है? आभानेरी महोत्सव पर्यटन विभाग द्वारा कब आयोजित किया जाता है? यह सितंबर और अक्टूबर में आयोजित किया जाता है। हर्षद माता का मंदिर कहाँ स्थित है? हर्षद माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह चांद बावड़ी परिषद में स्थित है। हर्षद माता को किसकी देवी कहा जाता है? हर्षद माता को किसकी देवी कहा जाता है? इन्हें उल्लास की देवी कहा जाता है, ठीक है? नाम से ही स्पष्ट है हर्षद माता, तो उल्लास की देवी इन्हें कहा जाता है। तो ये आज आपका अंतिम प्रश्न था। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट ज़िले के बारे में बात करेंगे। इनको आप धीरे धीरे रिवाइज करती जाइएगा। चलिए मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.